नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
भारत शनिवार को एक महत्वपूर्ण कूटनीतिक जीत दर्ज करते हुए सभी सदस्य देशों की सहमति के साथ नई दिल्ली लीडर्स समिट डिक्लेरेशन स्वीकार कराने में कामयाब हो गया। हालाँकि इसके लिए पीएम मोदी को अपने पर्सनल इक्वेशन का इस्तेमाल करना पड़ा। यूक्रेन के मुद्दे पर सहमति बनाने में भारत को कड़ी मशक्कत करना पड़ी। शुक्रवार रात तक सदस्य देश इस पर सहमत नहीं हो सके थे। सूत्रों के अनुसार 3 से 6 सितंबर को नूह में हुई जी ट्वेंटी शेरपा मीट में सदस्य देशों के शेरपाओं के बीच यूक्रेन युद्ध को लेकर काफी गर्मा-गर्मी हो गई थी। उसके बाद भारत के अधिकारियों ने दिल्ली वापस आकर यूक्रेन युद्ध पर एक नया पैराग्राफ बनाया, जिस पर सदस्य देशों की राय ली गई। भारत ने अपनी तरफ से यह दलील दी कि यूक्रेन युद्ध को सिर्फ एक मुद्दे के रूप में नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इसके कारण और महत्वपूर्ण मुद्दों पर भी सहमति नहीं बन पा रही है। शनिवार को विभिन्न देशों के प्रतिनिधि सुबह साढ़े दस से डेढ़ बजे तक वन अर्थ के तहत मिले और उन्होंने 5 मिनट के समय में अपनी बात रखी। दोपहर साढ़े तीन बजे ये खबर आई कि नई दिल्ली डिक्लेरेशन, जिसमें 83 पैराग्राफ है, को सभी देशों ने अपनी सहमति दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत मंडपम में शिखर सम्मेलन के दूसरे सत्र को संबोधित करते हुए इसकी जानकारी दी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।